Welcome मित्रों, आपके अपने YouTube channel Dinesh Rajvanse पर एक बार फिर मैं आप लोगों का सभी का स्वागत करता हूं। तैयार हो जाइएगा कॉपी पेन लेकर के, क्योंकि आज फिर हाजिर है 2019 UPTET के लिए पर्यावरण अध्ययन का EVS special practice set, जो 10 प्रश्नों का समूह होता है। यह सेट आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसमें से मैं वादा तो नहीं करूँगा, या कहते हैं ना वादा तो टूट जाता है, तो वही ना वादा नहीं करूँगा, परंतु आप चेक कर सकते हैं अपने आप को कि आपकी तैयारी कैसी है। और ये क्वेश्चंस मेरे अकॉर्डिंग एग्ज़ाम में 90% आएंगे ही आएंगे। आप डेली प्रैक्टिस करते जाएं और ऐसे ही प्रैक्टिस करते करते मैं क्वेश्चनों का स्तर बढ़ाता चलूँगा और आपको तैयारी भी अच्छी होती चली जाएगी। टेट हो या किसी भी अदर एग्ज़ाम्स, UPTET के अलावा सी टेट हो या फिर आपका यूपी ट्रिपल एस सी का हो, पीसीएस तक के इसमें हैं, क्योंकि जो अभी मैं क्वेश्चन ले रहा हूँ वो कहीं ना कहीं सीडीएस या पीसीएस या टेट में आए हुए ले रहा हूँ। और आजकल पर्यावरण प्रत्येक एग्ज़ाम में हिस्सा बनता जा रहा है। तो दोस्तों चलिएगा, बिना समय गवाए तैयार हो जाइएगा कॉपी पेन लेकर के और अपना आंसर लगाइएगा। चलिएगा, आज का पहला प्रश्न, किस राज्य का क्षेत्रफल सर्वाधिक वन आवरण से ढका हुआ है? समझ गए होंगे क्वेश्चन की भाषा क्या कह रहा है। किस राज्य का क्षेत्रफल सर्वाधिक वन आवरण से ढका हुआ है, मीन्स उसके क्षेत्रफल में सर्वाधिक वनों का प्रतिशत है। समझ गए ना दोस्तों। चलिएगा ऑप्शन देखें, Arunachal Pradesh, B option Madhya Pradesh, C option Tamil Nadu, D option Mizoram. इसमें से सही आंसर लगाइएगा और इसका मैं सही आंसर बताने जा रहा हूँ। इस प्रश्न का सही आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन। मित्रों, जो सेवन सिस्टर्स राज्य हैं पूर्वोत्तर भारत में, उनमें से है एक मिजोरम। अगला प्रश्न दोस्तों दूसरा, मरुस्थल पादप अधिकतर होते हैं। थोड़ा ध्यान से देखना है, क्वेश्चन आज थोड़ा टेक्निकल है। मरुस्थल पादप अधिकतर होते हैं मीन्स मरुस्थल के पादप या पौधे कैसे होते हैं? मांसल, शाकीय, पर्ववृत्तीय, पर्णाभिवृत्तीय। थोड़ा हिंदी डिफिकल्ट है और ये बिल्कुल same to same exam CDS में आया हुआ प्रश्न है। मरुस्थल पादप अधिकतर होते हैं, मांसल होते हैं, शाकीय होते हैं, परवृत्ति होते हैं, पर्णाभिवृत्ति होते हैं। दोस्तों इसका आंसर लगा लिया होगा, मैं बता रहा हूँ इसका ए ऑप्शन आंसर है मांसल्स, मीन्स वो मोटे मोटे मसल्स जैसे होते हैं, पत्तियां नहीं होती हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है तीसरा, निम्नलिखित में से कौन सा कारक किसी स्थान की वनस्पति निर्धारित करता है? आपको बताना है कौन सा फैक्ट है जो किसी स्थान की वनस्पति निर्धारित कर देता है। A option Prakash, B option Varsha, C option मृदा, डी ऑप्शन मृदा जल। मृदा जल मीन्स भूमिगत जल, मृदा में जो जल पाया जाता है।
तो इस प्रश्न का अपना सही आंसर चयन करें दोस्तों। इसके बाद मैं बताऊंगा, तीन सेकंड का आपके साथ समय, कमेंट करके भी बताते चलिए तो और मज़ा आएगा। निम्नलिखित में से कौन कारक वनस्पति को निर्धारित करता है? इन चारों में बहुत ही महत्वपूर्ण है और इनका आंसर आप समझते जाएं। इसका आंसर है दोस्तों वर्षा, बी ऑप्शन। वर्षा वनस्पति का निर्धारण कर देती है। आप समझ रहे होंगे, भूमध्यरेखीय वर्षा वन, अमेजन वर्षा वन, जैसे अधिक वर्षा वाले क्षेत्रों में पेड़ों की लंबाई अधिक होती है, मोटाई अच्छी होती है, सदाबहार वन पाए जाते हैं। कम वर्षा वाले क्षेत्र जैसे मरुस्थल देख सकते हैं, लंबाई छोटी होती है, मीन्स कद उनका छोटा और उनकी पत्तियां कम होती हैं, मीन्स वो मसल्स मीन्स मोटे मोटे पाए जाते हैं। नागफनी का पौधा है, देख लें। ओके दोस्तों, समझ गए होंगे आप, वर्षा वनस्पति का निर्धारण करती है। अगला प्रश्न दोस्तों, मरुस्थल में उगने वाले पौधे कहलाते हैं। जो डेजर्ट हैं उनमें उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? A option xerophyte, B option hydrophytes, C option mesophytes, D option halophytes. इन चार ऑप्शन में से जो आपको उचित लगे उनका चयन करें। इसका मैं आंसर बता रहा हूं दोस्तों, ये बहुत ही मोस्ट प्रश्न है, इसको लिख लेना है। मरुस्थल में उगने वाले पौधे जीरोफाइट्स कहलाते हैं। क्या दोस्तों? जीरोफाइट्स। डेजर्ट वनस्पति जीरोफाइट्स कहलाती है। अगला प्रश्न दोस्तों आपके सामने, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। थोड़ा एनर्जी का प्रवाह, एक पिरामिड होता है ऊर्जा का पिरामिड, उससे आप समझ सकते हैं खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह होता है एक दिशीय, द्विदिशीय, चतुर्दशीय, त्रिदिशीय। तो इसका सही आंसर आपको चयन करना है दोस्तों, अपना अपना टिक लगा लीजिए। इसका आंसर मैं बता रहा हूँ, खाद्य जाल में ऊर्जा का प्रवाह होता है एक दिशीय, मीन्स एक दिशा में चलती है दोस्तों, जबकि पोषक तत्व चक्रीय चलते हैं। क्लियर हो गया। अगला प्रश्न आपके सामने आ चुका है दोस्तों, निम्न में से कौन सरोवर या झील में तेजी से वृद्धि करते हैं? यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है और एग्जाम में रिपीटेड प्रश्न है, इसको नोट कर लें अगर नहीं आ रहा हो तो। निम्नलिखित में से सरोवर या झील में तेजी से वृद्धि करने वाले पौधे कौन से होते हैं? A option सिंघाड़ा, B option hydrilla, C option जलकुंभी, डी ऑप्शन नागफनी। दोस्तों अपना अपना आंसर लगा चुके होंगे, मैं इसका आंसर बता रहा हूँ। इस प्रश्न का उत्तर है दोस्तों सी ऑप्शन जलकुंभी। बहुत ही तेज़ी से बढ़ने वाला ये पौधा है जल में, इसके बढ़ने से कई बार उस झील का जीवन भी नष्ट हो जाता है, बहुत तेज़ी से बढ़ती है। और अगला प्रश्न भी इसी से संबंधित है दोस्तों, सातवां प्रश्न आपके सामने ये रहा। हैदराबाद में स्थित हुसैन सागर झील, हुसैन सागर झील किस जीव की वृद्धि से नष्ट हुई? मैंने आपको हिंट दे दी थी सिक्स प्रश्न का आंसर बताते समय। अगला प्रश्न भी इसी से संबंधित है। हैदराबाद में स्थित है एक झील हुसैन सागर और एक निजाम सागर भी स्थित है दोस्तों, याद रखिएगा। तो ये हुसैन सागर झील किस जीव से नष्ट हुई है। मीन्स वो जीव इतना बढ़ा कि वो झील में जीवन ही नष्ट हो चुका है। जल तो है परंतु उसमें जीवन नष्ट हो चुका है। अगला इसका ऑप्शन देखें, ए मगरमच्छ, बी जलकुंभी, सी हाइड्रेला, डी लेमना। तो इसका सही आंसर आपने गैस कर लिया होगा, इसका बी ऑप्शन सही है, जलकुंभी। अगला प्रश्न दोस्तों आठवां, सामान्य रूप से आहार में जो आहार श्रृंखला है उसमें कितनी कड़ियाँ होती हैं? आहार श्रृंखला में कितनी कड़ियाँ होती हैं? इसका थोड़ा सा दिमाग से आंसर देना, सही आपको पता है परंतु कंफ्यूजन आपको गलत करा देगा। सही आंसर टिक कर लें, इसका मैं बता रहा हूँ। ए ऑप्शन कह रहा है दो कड़ियाँ, बी कह रहा है तीन कड़ियाँ, सी कह रहा है चार, डी कह रहा है पाँच कड़ियाँ। तो सामान्य रूप से आहार श्रृंखला में कितनी कड़ियाँ होंगी दोस्तों? अपना आंसर लगा लिया है आपने, मैं बता रहा हूँ इसका। इसका सही आंसर है सी ऑप्शन, चार कड़ियाँ होती हैं दोस्तों। देखिएगा मैं बताए दे रहा हूँ, पहला होता है उत्पादक, दूसरा होता है प्रथम उपभोक्ता, तीसरा होता है द्वितीयक उपभोक्ता और चौथा होता है तृतीयक उपभोक्ता। समझ गए होंगे, ये चार कड़ियाँ होती हैं, मीन्स फोर स्टेप्स होते हैं सामान्य रूप से आहार श्रृंखला में। ओके दोस्तों, अगला प्रश्न आपके सामने नौवां, नाइन क्वेश्चंस कह रहा है, किसी प्रजाति को विलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में नहीं देखी गई है। समझ गए होंगे, सिंपल प्रश्न है और ये एग्जाम में एक बार शायद टेट में भी आया था कि किसी प्रजाति को विलुप्त माना जा सकता है जब वह अपने प्राकृतिक आवास में नहीं देखी गई। कितने वर्षों से? ए ऑप्शन पंद्रह वर्ष से, बी ऑप्शन चालीस वर्ष से, सी ऑप्शन पच्चीस वर्ष से, डी ऑप्शन पचास वर्ष से। तो इसका आंसर टिक कर लिया होगा, मैं बता रहा हूँ इसका आंसर नाइन प्रश्न का आंसर है दोस्तों डी ऑप्शन पचास वर्षों से। अगला क्वेश्चन लास्ट आज की वीडियो का दोस्तों अंतिम प्रश्न है, इसको नोट करते जाना अगर नहीं आए तो, और लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। घास वन में पाई जाने वाली खाद्य श्रृंखला का सही क्रम, जो घास है वन है उसमें पाई जाने वाली खाद्य श्रृंखला का सही क्रम आपको चयन करना है दोस्तों। घास, पहला ऑप्शन कह रहा है घास हिरण जू शेर, बी ऑप्शन कह रहा है घास जू हिरण शेर, सी ऑप्शन कह रहा है घास हिरण शेर जू, डी ऑप्शन कह रहा है घास शेर हिरण जू। आप कंफर्म कर चुके होंगे दोस्तों इसका आंसर, मैं इसका आंसर बता रहा हूँ सी ऑप्शन दोस्तों इसका सही आंसर है। घास होता है पहले, फिर प्रथम उपभोक्ता हिरण, द्वितीय उपभोक्ता शेर, फिर होता है जू मीन्स चिड़ियाघर। अगला इसका आंसर सही है दोस्तों, अगला प्रश्न नहीं है, ये अंतिम प्रश्न था दोस्तों इसका। अगर वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा हो, ज्ञानवर्धन हुआ हो तो दिल से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। Thank you for watching video.